है है कि है कि है एल्लों है दोस्तो आप देखरे हैं नीरज यादो योट्यूब चैनल दोस्तों आज की सीडू में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्लाउट फ्लեर क्या है और प्लाउट 나서 है आप क्या एक है कै दो दो दोस्तों अगर आप online internet से पैसे कमाना चाहते हैं to make sure ये वीडियो आप जरूर देख़िएगा internet से online पैसा कमाने का तरीका ये वीडियो आप जरू देखिएगा इस einzig मैने ऐसे ऐसे तरीके बता हैं जिससे आप और बहुत बहुत सारे तरीकों को अपना कर यहां पर ओनलाइन पैसा कमा सकते हैं अब दोस्तों हो सकता है आपको ब्लॉगिंग अच्छी ना लग रही हो उससे अच्छा आपको कुछ और लग जाए इसमें से तो इसमें बहुत सारे तरीके बताए हैं वो जरूर आप देखिएगा और आई होप कि यह इंटरनेट से पैसे कमाने का तरीका वाला वीडियो जो मैं बनाया हूँ बहुत मेनत लगी है एक बार इसको जरूर देखिएगा उमीद है उससे आप वो देखेंगे आपको तो पसंद आएगा चलिए सीधे अपने टॉपिक पे आते हैं इस वीडियो का ज आप अगर अपनी website को connect कर देते हैं तो यह क्या करता है कि suppose करिए कि कोई बंदा है जो US में है और इंडिया से आपकी site को access कर रहा है और आपकी site जो है इंडिया में तो एसे में वो जब access करेगा तो आपके server पर लोड पड़ेगा और उसको content आपका जो है बहुत मुस्किल से पहुंचेगा, बहुत धीरे जाएगा, तो इससे आपकी website की जो speed है, वो slow हो जाती है, और आपके server पे load पड़ता है, तो ये भी एक problem होती है, तो ऐसे में ये CDN क्या करता है, cloud flare क्या करता है, आपके website का copy बना देता है, जगा जगा पे, सब्सक्रिये US में एक copy बना दिया, एक copy Canada में बना दिया, ये copy कहीं और बना दिया, अलग-अलग country में ये copy बना देता है, अब जो बंदा जहां से भी search करेगा, वो बंदा US में copy बना दिया, cloud flare आपकी website का, तो वो बंदा US से जैसे ही visit करेगा आपकी website को, तो वो already वहाँ US पे मौजूद है, आपका content वहीं सी ये उ code भी नहीं आएगा, तो ये benefit होता है cloud flare का, और cloud flare का एक और benefit है, अगर आप wordpress user है, तो आपको free में SSL certificate भी ये provide कर देता है, lifetime के लिए, तो इसलिए ये beneficial हो सकता है, अगर आप wordpress user है, और इस पर आप, जो आप blogger आप use करते हो अगर, तो blogger को भी आप अपने cloud flare पे डाल सकते ह हैं, और blogger में SSL certificate तो already free में मिलता है, तो उसको SSL enable करने की यहां से जरूरत नहीं है, फिर भी आप चाहो तो enable कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, तो cloud flare आप समझ गयोंगे होता क्या है, और इसे हमें benefit क्या होता है, और कैसे क्यों हमारी website speed up होती है, ठीक है, अब cloud flare में एक और feature होता है, इसमें यह आपका caching बना देता है, आपकी website को cache कर देता है, caching कर देने से क्या होता है, कि suppose एक उदारण में देता हूँ, माल लिजिए आप browser यूज़ करते है, chrome browser, अब chrome browser में जैसे किसी के website को आप widget करते हैं, तो वहाँ पी क्या होता है, एक बार अब उस website को आप widget करेंगे, तो वह page पहले के मुकाबले जल्दी load हो जाता है, तो यह benefit होता है, caching बना देता है, और आपके जो भी java script वगेरा होते हैं, वो यह क्या करता है cloud flare, उसको minify कर देता है, जिसकी वजह से आपकी website improve हो जाती है, speed up हो जाती है, ठीक है, तो कैसे पहले अगर डाली गई वीडियो आपको पसंद आ रही है, तो प्लीज चैनल को subscribe जरू करिएगा, और notification bell को on करिएगा, ठीक है, यहाँ पर देखिए, subscribe करना कर लेना है, और साथ में notification bell क्लिक कर लेना है, और all पर select कर लेना है, और दूस्तों एक चीज बता दो, subscribe करने का कोई पैसा नहीं लगता है, आप support दिखाई है अपना, मैं आपको content जो है लाके दूँगा, ठीक है, लाइक कर दीजीगा इस वीडियो को, और बहुत सारे वीडियो आ चुके है, ब्लागिंग से रिलेटेर मेक्स और इनको देखिएगा, ठीक है, तो आपको simply करना क्या है, cloud flare पे आने के बाद simply आपको sign up button पे click कर देना है, sign up button पे click करने के बाद ये open हो रहा है, वेट करेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं, और आप अपना जहां से भी domain खरीदे हैं, dot com, dot in, जो भी domain खरीदे हैं, वो आपको यहाँ पे, वहाँ पे आ जाना है, ठीक है, लोग इन कर लि कर दीजिए, आपका बन जाएगा, आपके Gmail पे एक लिंक आएगा, एक्टिवेट करने के लिए Cloudflare का अकाउंट, तो एक्टिवेट कर दीजिए, लिंक पर आपका अकाउंट जो है, एक्टिवेट हो जाएगा, तो अब लॉग इन करना है, लॉग इन करेंगे, जब यहाँ आपको लॉग इन पे क्लिक कर देते हैं, वही email id, password डाल के login कर लेना है, बस, उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही login होगा, आपको add a site का option, फ्रंट में आपको दीखेगा, अब add a site पे क्लिक करना है, और आपको अपने website का URL डालना है, जैसे सबोच करिए मेरे website का नाम ह njtechnicalhindi.com, तो वहाँ पे ना www लगाना है, ना https लगाना है, simply आपको njtechnicalhindi.com, आपको बस domain का नाम डाल देना है, njtechnicalhindi.com, example लेगे, इस तरह से आपको डाल लेना है, और add a site पे क्लिक कर देना है, add a site पे क्लिक करना है, simply आप करना क्या है, मैं आपको go daddy में लेकर पहले च आने के बाद, यहाँ पे जो name server है, यह name server आपको cloudflare का ढालना है, जैसा कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पे cloudflare का डाला है, तो cloudflare का name server डाल देंगे, और इसका by default जो आपका domain का DNS में जो name server होता है, जो by default होता है, उसको off कर देना है, वहां से अपना डाल लेना है, बस यही benefit क्या होता है यह मैंने बता है अगली वीडियो में दोस्तों मैं आपको practically करके बताऊंगा कि Cloudflare पे sign up कैसे करते हैं और कैसे यहां पे और नेम सर्वर वगेरा चेंज करते हैं everything सब कुछ मैं clear कहूंगा अगली वीडियो में वैसे यह वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी ठीक है आई होप यह वीडियो पसंद होगा और दोस्तों एक बार और याद दिला दूँ आपको इंटरनेट से पैसे कैसे कमा सकते हैं ओनलाइन यह वीडियो जरूर देखिएगा लिंक दिया हूं डिस्क्रिप्शन में बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो है अगर आप ओनलाइन अर्निंग के फिल्ड में आये हैं ठीक है थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो मेक्स यो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा